कुढ़नी से भाग रहा है तो bihar के घेवड़ा लड़ेगा, मौगा आदमी के तरह, मौगाड़ी के तरह। तो ये पिताजी बन रहे हैं, ये लालू यादव बनने चले हैं, ये बपौती समझ रहे हैं और यादव को जागीर समझ रहे हैं। तो हम तो बोलिए दिया है कि पूरा bihar इनका सफाया हो जाएगा। लड़ाई के मैदान में चाहे हार हो चाहे जीत हो।
नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। bihar में एक बार फिर से उपचुनाव को लेकर सियासत गरमाई हुई है। आपको बता दें कि कुढ़नी विधानसभा सीट पर उपचुनाव होना है। ये उपचुनाव बड़ा ही दिलचस्प होगा क्योंकि जिस तरह से बीते समय में आप देखे होंगे कि दो सीटों पर उपचुनाव हुआ, गोपालगंज और मोकामा। नतीजा जो, जो कुछ भी आया सबके सामने है। हमारे साथ बात करने के लिए हैं बहुजन समाज पार्टी के नेता Tejashwi Yadav के मामा Sadhu Yadav. सर, एक बार फिर से उपचुनाव को लेकर जो है सियासत तेज हो गई है, कैसे देख रहे हैं?
कुढ़नी विधानसभा, कुढ़नी विधानसभा जो जिस अभी हालात से गुजर रहा है, तो मुझे तो लगता है कि फिर गोपालगंज का हाल होगा।
जी जी, क्योंकि आ, मेरा सवाल यह है कि क्या लगता है कि Tejashwi Yadav डर गए क्या, जदयू को सीट दे दिए? कुढ़नी विधानसभा सीट से मनोज कुशवाहा चुनाव लड़ रहे हैं, महागठबंधन की तरफ से प्रत्याशी हैं।
तो ये तो हम परसों ही बोल दिए थे कि गोपालगंज के चुनाव इनका लड़ना इंटेंशन नहीं था, इनका इंटेंशन इंदिरा यादव Sadhu Yadav को नीचा दिखाना था।
जी जी
तो ये अपने मकसद में कामयाब वहाँ हो, हो नहीं पाए कि गोपालगंज के चुनाव इनका लड़ना इंटेंशन नहीं था, इनका इंटेंशन इंदिरा यादव Sadhu Yadav को नीचा दिखाना था।
जी जी
तो ये अपने मकसद में कामयाब वहाँ हो, हो नहीं पाए, ये इनकी वहाँ खटिया खड़ी हो गई। तो पहले भी हमने कहा कि ये बीजेपी को हराने की काम ये लोग नहीं कर रहा है। ये तो गोपालगंज में जब कांग्रेस को सीट था, कांग्रेस को सीट था तो ये लोग ज़बरदस्ती वहाँ जाकर टांग अड़ाए। तो क्यों टांग अड़ाए? बीजेपी को हराने के लिए टांग नहीं अड़ाए। हम बार बार कह रहे हैं कि ये लोग बीजेपी से समझौता किया है और बीजेपी से मिल करके ये आरजेडी काम कर रही है। तो ये चला गया गोपालगंज में कांग्रेस के सीट को छीन करके, और जहां सीटिंग सीट यहाँ कुढ़नी में है तो यहाँ सिलेंडर घुटना टेक दिया।
जी।
तो ये स्पष्ट दर्शा रहा है कि ये बीजेपी से लड़ाई इनको नहीं लड़ना है, इनको खाली वहाँ लड़ना था गोपालगंज में Sadhu Yadav इंदिरा यादव से।
तो क्या लगता है कि इस बार भी वही चीज कर रहे हैं क्या? डर डर गए क्या राजद के या फिर
अब तो हम तो बोलिए दिया है कि पूरा bihar इनका सफाया हो जाएगा, ये अब कहीं नहीं रहेंगे।
आपकी बातों में दम है?
अब बिल्कुल दम है, दम है तब तो हम बोल रहे हैं, बिना दम के हम कहाँ बोलते हैं, बिना दम के हम नहीं बोलते हैं, दम है तो बोल रहे हैं। इनकी पूरी कहानी खत्म होगी पच्चीस के चुनाव में, चौबीस तो लोकसभा ही जाएंगे ही, इनको कोई बचाने वाला नहीं है। क्योंकि ये अहंकार पाल लिए हैं, ये बुझ रहे हैं कि हमारे पिता का विरासत का हमको जिम्मेदारी मिल गया है, तो ये पिताजी बन रहे हैं, ये लालू यादव बनने चले हैं, जबकि इनको पता ही नहीं है कि लालू यादव कितना जो है मुसीबत झेल करके और bihar जैसे फ्यूडल स्टेट का मुख्यमंत्री बने और कहाँ से मुख्यमंत्री बने, ये सारा जोड़ घटाव हम लोगों ने किया।
जी
अब उसके बदौलत जो है लालू प्रसाद जी मुख्यमंत्री बने, चौहत्तर आंदोलन के उपज थे, इसलिए वो मुख्यमंत्री बन गए। और ये बूझ रहे हैं कि पूरा bihar हमारा बपौती है, ये बपौती समझ रहे हैं और जादों को जागीर समझ रहे हैं कि पूरा जादो हमारा bihar का हमारे पास रहेगा। जिस दिन बीजेपी मुख्यमंत्री घोषणा करेगी कि फलानवा मुख्यमंत्री बनेगा, उसी दिन इनकी bihar में बोलती बंद हो जाएगी। इनको पता ही नहीं है अभी। लेकिन चलिए ये भी ट्राई कर लें, एक बार और ट्राई कर लें, पीछे भी ट्राई कर चुके हैं और फिर ट्राई कर लें और पता चल जाएगा। तो अभी तो घुटना टेक दिए कुढ़नी के सीट पर, इनकी सीटिंग सीट थी, ये घुटना टेक दिए, सिलेंडर बोल दिए, सिलेंडर बोल दिए और दांत चियार के भाग गए।
नीतीश जी के सामने।
मौगा आदमी के तरह, मौगाड़ी के तरह। लड़ाई के मैदान में चाहे हार हो चाहे जीत हो, लड़ना चाहिए और भागना नहीं चाहिए पीठ दिखा के। ये तो पीठ दिखा के भाग गया लड़का। ये क्या लड़ाई लड़ेगा bihar का? ये क्या किसान का लड़ाई लड़ेगा? ये क्या मजदूर का लड़ाई लड़ेगा? ये क्या गरीब का लड़ाई लड़ेगा? ये लड़ाई लड़ने वाला लड़का नहीं है, ये पीठ दिखा के भागने वाला है। अभी ये पता चल गया कुढ़नी से ही कि अनिल सहनी इसका सीटिंग सीट का एमएलए था, किसी कारण वह सजाए हो गया और वो सीट पर बाई इलेक्शन हो रहा है, तो इसको हार और जीत से भागना था, इसको लड़ना चाहिए था, तब पता चलता। तो ये पीठ दिखा के भागने वाले लोगों में से ये लड़का साबित हुआ, इसलिए
क्या लगता है कि Tejashwi Yadav अपनी छवि खराब नहीं करना चाहते?
बिल्कुल इसका छवि खराब है। छवि है कहाँ? कौन कहता है कि छवि है? और जो ये फुटफुटिया फुकफुकिया के फेरा में जो पड़ा है, तब फुकफुकिया वोटर है क्या? वोटर गांव में बसता है, किसान है, मजदूर है, गरीब है, ये वोटर है, ये वोट देता है। और इसको ही, ए, ए, उसके उम्मीद पर ये खरा नहीं उतरा।
लेकिन लेकिन नीतीश कुमार तो कह दिए कि आगे आने वाले समय के मुख्यमंत्री हैं।
नीतीश कुमार खाली मुंह से न बोले हैं, तो मुंह से नहीं बोलेंगे तो पाँच साल खींचेंगे कैसे?
अच्छा,
जब बीजेपी की तरफ तो है नहीं, और इधर है तो इधर ये यही ना कह कह के खींचेंगे कि हम तब इनको देने वाले हैं, लेकिन देंगे कब? कहानी जो गांव में नहीं कहता है वो हम नहीं कहेंगे तुम हो, इसलिए ये अभी पेंडुलम में पड़े हुए हैं। इनको कहे कि नीतीश कुमार मुख्यमंत्री मान लेगा? इनको तो पाँच साल खींच करके टाइम पास करेगा नीतीश कुमार, और टाइम पास में इनको भुलवा के रखेगा, फुसला के रखेगा। इनको कहाँ औकात है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से ये कुर्सी ले लें?
क्वालिटी नहीं।
नहीं नहीं, कोई क्वालिटी नहीं है। ये लड़का एकदम बेकार है, कोई मतलब नहीं है। ये घर में लड़ रहा है, ये अपने परिवार में लड़ने चला है। बाहर लड़ के दिखाओ, तुम कुढ़नी में लड़ के दिखाता तो कुढ़नी से भाग रहा है, तो bihar क्या घेवड़ा लड़ेगा? bihar इसकी बस का चीज़ नहीं है।
तो क्या इंदिरा गांधी, माफ कीजिएगा, इंदिरा यादव से ही वो लड़ाई लड़ने के लिए गोपालगंज में?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल गया था लड़ने इंदिरा यादव से। अब पता चल गया, कुढ़नी पर, पर, पर परमार दे दिया कि कुढ़नी सीटिंग सीट छोड़ कर भाग गया। आज जो कांग्रेस का सीट था उस पर जा कर के चुनाव लड़ा। ये इसको पता था कि इंदिरा यादव चुनाव इस बार जीत के आ रही है, तो ये जाकर टांग फंसा दिया, हमारे ही वोटों को ही खरीद पुख्ता कर लिया प्रशासन से, शासन से, पैसा से, धन बल के उपयोग करके, और बहादुर बन रहा है। बहादुर कुढ़नी में न दिखाता, बहादुरी कुढ़नी में दिखा देता कि हम बहुत बहादुर हैं और बहादुरी हमारी है। तो अब तो इसकी पोल खुल गई और सही अब लोग समझ गया कि ये लड़का से bihar में कुछ होने जाने को नहीं है। वो तो मेरे जैसे लोग था कि लालू प्रसाद जी को नब्बे में मुख्यमंत्री बनाया गया।
Sadhu Yadav नहीं होते तो नहीं बन पाते।
बिल्कुल नहीं, हमारी कंपेनिंग थी, हमने कंपेन किया था। नीतीश कुमार, जगदानंद सिंह, Sadhu Yadav, तीन आदमी ने ही कंपेन किया था जिसमें नब्बे में मुख्यमंत्री बन, बने थे। हमारी उसमें योगदान थी और फिर हमने 2000 में योगदान दिया। नब्बे में तो, पंचानवे में तो टी एन सेशन के योगदान से बने मुख्यमंत्री। तो ये साफ क्लियर है। और जो लोग आजकल भाषण दे रहे हैं, दलाल टाइप के लोग, तो ये लोग तो खा रहे हैं, ये लोग तो मलाई खा रहे हैं।
लेकिन आपने
Sadhu Yadav को मलाई थोड़ी मिला है।
कौन है वो,
अब हम नाम के सब, सबको पता है कि bihar में कुछ दलाल टाइप के लोग हैं।
आखिर कौन है Sadhu Yadav को क्यों ऐसा?
आरजेडी में दलाली हो रही है छूट कर। आरजेडी में का शासन प्रशासन इन इतना दिन से हो गए, किसी एगो यादव को आईएएस, किसी एगो यादव को आईपीएस, किसी थानेदार को, किसी इंस्पेक्टर को, किसी डीएसपी को ही पोस्टिंग करा पाएगा। तीन चार महीना इनको हो रहा, हो रहा है सरकार के।
अब तो अब तो जगदानंद सिंह भी ऑफिस आना छोड़
नहीं, सब लोग छोड़ेंगे, धीरे धीरे सब लोग छोड़ेंगे इनको।
सब सोच।
हाँ, सब छोड़ेगा इनको। क्योंकि बताइए, नीतीश कुमार जी जब से बैठे हैं, एक भी जादव न थानेदार है, न इंस्पेक्टर है, न डीएसपी है, न एसपी है, न डीएम है, अच्छा सेंटिंग में पड़ा हुआ है। तो कौन चीज का शासन है प्रशासन आप चला रहे हैं जी? किसके मिल मिल के साथ चला रहे हैं? कहाँ आपने दावेदारी छोड़ दिया? क्यों नहीं आपने हिस्सेदारी लिया? तो bihar के लोग बैठे हैं इसी काम के लिए कि जब आपकी शासन और प्रशासन आएगी तब जो है आप चुपचाप हाथ धर के बैठे रहिएगा। हिस्सा क्यों नहीं लिया आपने? शेयर क्यों नहीं लिया नीतीश कुमार से? तो सारे अफसर अधिकारी बैठ करके घुटना टेक करके बैठा हुआ है, सचिवालय से लेकर के इधर से उधर बंदरबाट किया जा रहा है।
तो क्या लगता है कि Sadhu Yadav का आज अगर सपोर्ट रहता Tejashwi Yadav के सर पे तो आज ये दिन नहीं होता?
बिल्कुल नहीं होता। हम लोग किसी से डर, डरने वाले या दबने वाले हैं क्या?
हमारी शेयर और हमारी जब हम इक्यासी बयासी एमएलए लेकर के हम चल रहे हैं तो हमारी साझेदारी बेसी होनी चाहिए।
आप चाहते हैं कि Tejashwi Yadav के साथ आप जाएं,
हम हम हमारे चाहने से क्या होगा, हमारे चाहने से क्या होगा? कनफुकवा चाह रहा है वो हो रहा है ना, वहाँ तक कनफुकवा बैठा हुआ है। आप ही बताइए कि एक भी आईएएस अधिकारी का, आईपीएस अधिकारी का जादो में आईएएस आईपीएस पड़ा हुआ है ना, जादो आईपीएस है ना ना आईएएस है, समूचा सेंटिंग में पड़ा हुआ है, ना डीएसपी का, ना इंस्पेक्टर का, ना दरोगा का, कहीं पोस्टिंग नहीं हो रहा है, सब सेंटिंग में फेंकाया हुआ है।
नीतीश नीतीश कुमार अपनी मनमानी कर रहे हैं,
और मनमानी कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं तो Tejashwi का जानकारी होना चाहिए ना। ये बहाली जो हुआ विधान परिषद में और सब जगह नीतीश कुमार ने अपना लिस्ट भेज करके अब बहाल करा दिया।
यानी कि Sadhu Yadav का साथ मिलते ही Tejashwi Yadav मुख्यमंत्री bihar के बन जाएंगे।
हम पहले भी हम कह रहे हैं, अभी भी कह रहे हैं कि चेतने की जरूरत है। ये लॉलीपॉप के फेरा में पड़ा हुआ है, ये लड़का को कोई मुख्यमंत्री नहीं बनने देना चाहता है। ये झूठ मूठ करके बकवास कर रहा है और जा करके हमसे लड़ रहा है, हमसे वहाँ गोपालगंज में। यहाँ लड़ाई इसको bihar में लड़ना था तो गोपालगंज में लड़ने चला गया। अब गोपालगंज के लोग भी समझ गया कि ये लड़का क्या चीज़ है।
मनोज कुशवाहा का एक तस्वीर वायरल हुआ था जिसमें शराब की कुछ ऐसी चीजें थी जो कि काफी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जो कि हम इतना कह नहीं सकते हैं।
अब ये हम नहीं देखा है, हमने ये देखा भी नहीं है कि कौन क्या है। अब तो पूरे bihar में शराबबंदी का जो ढोंग रचा जा रहा है तो ओपन है सब जगह। हमारे यहाँ भी बंटी बबली दारू खुलेआम इलेक्शन में इस्तेमाल किया गया, खुलेआम बेचा गया, हर किराना के दुकान में बिक रहा है। वहाँ के प्रशासन एकदम निष्क्रिय है।
ब्रांड का नाम बदल दिया गया।
बंटी बबली नामे है उसका, हेतुमुखी है, और सब चुनाव में बांट दिया इलेक्शन में, तो सब इस्तेमाल ही लोग किया। तो नीतीश कुमार तो बिल्कुल फेलियर आदमी साबित हो गए हैं दारू के मामला में या अन्य मामले में भी। ये खाली कुर्सी चला रहे हैं, कुर्सी बचा रहे हैं, इनको बाकी चीज़ सारे तंत्र इनका फेल है, सब तंत्र इन पर हावी है। ये शासन कहाँ चला पा रहे हैं? बिल्कुल नहीं, निरंकुश है प्रशासन।
कौन जीतेगा कुढ़नी कुढ़नी विधानसभा सीट पर?
कुढ़नी में देखिए अभी नॉमिनेशन वगैरह समाप्त होने दीजिए, जैसे स्क्रूटनी वगैरह सब छट के कैंडिडेट कौन हो रहे हैं, क्या कैंडिडेचर है, क्या है नहीं है, उसके बाद रिजल्ट हम लोग बता देंगे कि रिजल्ट किसके पक्ष में जाने वाला है। उसके बाद तुरंत हम बता देंगे कि रिजल्ट कहाँ जाएगा।
जरूरत पड़ेगी तो किसको सपोर्ट करेंगे?
आ? अभी हम नहीं बताएंगे, हाँ, अभी हम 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 किसको सपोर्ट करेंगे अभी नहीं बताएंगे, बताएंगे जनता में जाएंगे लेकिन बताएंगे,
सीक्रेट है। बातों ही बातों में चीजें खुल करके सामने आ रही है,
बताएंगे हम। लेकिन क्या
पता रहा है कि आप महागठबंधन को तो नहीं आप सपोर्ट करेंगे, इतना तो तय है।
अरे हम हम तो कह रहे हैं कि आरजेडी के सफाया हो जाएगा, खुद पता चल जाएगा।
एक सवाल है, एक सवाल है, आपके जो भांजा हैं वो युवा हैं, युवाओं को काफ़ी जो है उनसे उम्मीद है और आकर्षण जो है Tejashwi Yadav के प्रति ज़्यादा है। आ, जिस तरह से नियुक्ति पत्र बांट रहे हैं, क्या लगता है कि आगे आने वाले समय में अपने वादे?
अच्छा, ये, ये पहले बताइए, अभी 2000 दरोगा के बहाली सितंबर में ही ज्वाइनिंग हो गया, सितंबर माह में पीछे सितंबर माह में ही ज्वाइनिंग हो गया, अब तीन महीना से ज़्यादा होने जा रहा है ज्वाइनिंग का, अब उसका ये लोग नियुक्ति पत्र दे रहे हैं, तो उस पर जितना अभी जो आएगा patna तो उसका जो है कमान लेके आएगा, तो कमान लेकर के आएगा तो उसको ठहराने का, रखने का, रखाव का, गाड़ी का, घोड़ा का, तो उस सरकार का पैसा खर्चा होगा कि नहीं? तो सरकार के पैसा ही क्यों जियान किया जा रहा है, क्यों पैसा बर्बाद किया जा रहा है? जब ऑलरेडी सितंबर में ज्वाइनिंग हो गया, उसको तनख्वाह अलॉट हो गया, तनख्वाह मिलने लगा, वो ड्यूटी करने लगा, तो फिर ये नियुक्ति पत्र कौन चीज़ का? उसी में दस हज़ार सिपाही है, दो हज़ार दरोगा है, तो बारह हज़ार पर आप गुणा भाग कर लीजिए कि कितना सरकार के अरबों रुपया उसके रख रखाव, आने जाने और खर्चा ठहराने का ए, ए, सब चीज़ पर खर्चा होगा।
क्या लगता है कि नीतीश कुमार और Tejashwi Yadav अपनी इज्जत बचाने में लगे हुए हैं क्या?
इससे क्या इज्जत बचेगा? जब सितंबर माह में ही, जब उसी समय ये लोगों को जब करना ही था तो वेट करा लेते तीन महीना और तब नियुक्ति पत्र देते। तो इन्होंने ऑलरेडी ज्वाइनिंग कराने के बाद ही फिर कौन सा नियुक्ति पत्र है जी जिस जिसकी तनख्वाह मिलना शुरू हो गया? तो ये तो सरकार, कोई अगर पीआईएल में जाता है तो सरकार बुरी तरह फंसेगी कि दोबारा कौन चीज़ का नियुक्ति पत्र, जो ऑलरेडी तीन महीना पहले नियुक्ति पत्र दिया गया, योगदान दे दिया, तनख्वाह अलॉट हो गया, उसको तनख्वाह मिलने लगा, अब फिर बुला करके उसी व्यक्ति को आप नियुक्ति पत्र दे रहे हैं, क्या आपने क्या चीज़ के लिए? तो कोई ना कोई पीआईएल जाएगा, इनकी सरकार की फजीहत होगी।
एक सवाल है, एक सवाल है कि लालू प्रसाद यादव इन दिनों बीमार चल रहे हैं, रोहिणी आचार्य किडनी देने की बात कर रही हैं, तो क्या लगता है कि इन सब चीज?
देखिए, हमारे समझ से हम नहीं कुछ ज़्यादा बोलना चाहते हैं इस इस मामले में, चूँकि बीमारी का मामला है, परिवार का मामला है, वो लोग पारिवारिक अपना क्या डिसीजन ले रहा है, नहीं ले रहा है। वो बच्चा है और वो बच्चा के किडनी में और बूढ़े बुजुर्ग के किडनी में ज़मीन आसमान का कोई तुलना ही नहीं है। तो वो वो भी महिला है और पुरुष का, तो महिला और पुरुष का किडनी में बड़ी फ़र्क पड़ता है। और कौन डॉक्टर राय दिया है, कौन सुझाव दिया है, हम नहीं जानते हैं, लेकिन ए, मेरा अपना यही मानना है कि वो उसका उम्र कम है, लालू जी का उम्र ज़्यादा है, तो और महिला का किडनी और पुरुष का किडनी में बड़ी फ़र्क है। तो कौन डॉक्टर लोग राय दिया होगा उसके अनुसार वो अपना कर रहे होंगे, अपना समझदार लोग हैं।
बिल्कुल, बहुत बहुत।
शुक्रिया बात करने के लिए सर। तो आप सुन रहे थे क्या कुछ कहना था Sadhu Yadav, जो बहुजन समाज पार्टी के नेता हैं, पूर्व सांसद हैं, Tejashwi Yadav के मामा हैं, राजा सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के साला हैं। साफ तौर से इन्होंने कह दिया कि दो, जो 2025 में जो विधानसभा का चुनाव होना है bihar में, उसमें राजद का सफाया हो जाएगा। कुढ़नी विधानसभा सीट पर जो उपचुनाव होना है, Tejashwi पहले ही डर गए थे, इसलिए क्योंकि उनको bihar से की जनता से कोई लेना देना नहीं है। उनको लेना देना था कि इंदिरा यादव गोपालगंज से चुनाव लड़ रही हैं, उनको कैसे हराना है। इसी में वो दिन रात एक करके लगे रहे और परिणाम क्या हुआ वो सबके सामने है। मैं वादा करता हूँ, करती, करता हूँ कि 2025 के bihar विधानसभा चुनाव में राजद का सफाया होना तय है। इस पर बस इतना ही। बने रहिए News4Nation के साथ। अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए तो कर लीजिए। धन्यवाद।